वेलकम दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। और जैसा कि दोस्तों हम यहाँ पे आज बात करने वाले हैं Mathematics के अंदर जो एसएससी Delhi police का एग्जाम होने वाला है दिसंबर 2017 के अंदर, तो हम उसी के बारे में बात करेंगे कि Mathematics के अंदर कितने क्वेश्चन आते हैं, कौन-कौन सा पोर्शन रहता है और उसकी हम तैयारी किस तरह से करें। ठीक है दोस्तों, तो आज हम इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं Delhi police के अंदर जो Mathematics आएगा उसके बारे में। देखिए यहाँ पे जो हमारे टॉपिक रहेंगे वो इस तरह से रहेंगे। जो हमारा एल्जेब्रा है वो हमारा कवर हो जाएगा यहाँ पे हमें 3 नंबर के अंदर। उसके बाद हमारा अर्थमेटिक आएगा, ये हमारा 5 नंबर का आएगा। देखिए दोस्तों, हम जैसे हमारी जो पिछली वीडियो थी मैंने उनके अंदर भी बताया है कि जो हमारा अर्थमेटिक है वो यहाँ पे सबसे ज़्यादा देखने के लिए मिलेगा। और सबसे ज़्यादा देखने के लिए क्यों मिलेगा, क्योंकि इसके अंदर देखिए बहुत सारे चैप्टर आ जाते हैं। जैसे मैं यहाँ पे बात करूँ सिंपल इंटरेस्ट हो गया, या फिर कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया, या फिर यहाँ पे वर्क एंड टाइम हो गया। ठीक है दोस्तों, वर्क एंड टाइम। उसके बाद में यहाँ पे परसेंटेज भी आपको देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद में यहाँ पे प्रॉफिट और लॉस भी देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, उसके बाद में यहाँ पे एलिगेशन भी आपको देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, एलिगेशन एंड मिक्सचर। ठीक है दोस्तों, और उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे बोट एंड स्ट्रीम, ठीक है, ये भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद में यहाँ पे टाइम, स्पीड और डिस्टेंस, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे एचसीएफ हो गया या फिर एलसीएम हो गया, ये सारे चैप्टर आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे। तो यहाँ पे जो अर्थमेटिक है वो सबसे बड़ा पोर्शन है इसके अंदर। ठीक है दोस्तों, तो आई होप आप इसके ऊपर ज़्यादा फोकस करोगे। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे ज्योमेट्री की। ज्योमेट्री के अंदर यहाँ पे 2 नंबर रहेंगे। ठीक है, उसके बाद में मेंसुरेशन यानी कि जो क्षेत्रफल के आते हैं वो हमारे यहाँ पे 3 क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे। ठीक है, उसके बाद में आगे हमारे यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री, तो यहाँ पे 2 नंबर की हमें देखने के लिए मिलेगी। तो देखिए यहाँ पे जो टोटल है वो हो गया 15 का। ठीक है, तो ये तो हो गए यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस। तो यहाँ पे कितने मार्क्स के आएँगे, ये 15 मार्क्स के ही आएँगे। ठीक है दोस्तों, हमने हमारी जो लास्ट वीडियो है उसके अंदर डिस्कस किया था, हमने जो रेशियो बनाया था वो यहाँ पे ऐसे बनाया था, रीजनिंग का हो गया था 30, उसके बाद में हमने जीके का बनाया था ये हो गया था 30, और उसके बाद में हमने मैथ का बनाया था। ठीक है, इसके हमने 10 मार्क्स लिए थे। ठीक है, ये हमारा जो रीजनिंग का है वो रहेगा हमारा 35 नंबर का, और 35 में से मैंने बोला था कि अगर आप कहीं ना कहीं 30 नंबर ले रहे हो, और उसके बाद में हमने जीके की बात की थी, जीके का ये रहेगा हमारा यहाँ पे 50 नंबर का, 50 में से अगर आप 30 नंबर ले रहे हो, उसके बाद में रहेगा यहाँ पे Mathematics जो कि अभी देखा हमने 15 मार्क्स का रहेगा, और इसके अंदर से आप कहीं ना कहीं अगर 10 नंबर ले रहे हो तो हमारा जो टोटल हो गया ये हो गया हमारा यहाँ पे 70।
ठीक है दोस्तों, अगर आप इतने मार्क्स यहाँ पे, ये मिनिमम है, आप इसे मैक्सिमम भी ले सकते हो। ठीक है, मिनिमम है ये कि आप जो लास्ट कट ऑफ आई थी उसके अकॉर्डिंग अगर आप कहीं ना कहीं इतना स्कोर करते हो तो आप एक पॉजिटिव रहोगे कि हाँ मेरा एग्ज़ाम इजीली क्लियर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब बात आती है इनके अंदर टाइम मैनेजमेंट की। तो मैंने अपनी लास्ट वीडियो के अंदर भी बताया है कि जो हमारा रीजनिंग का पोर्शन है उसके अंदर हम यहाँ पे पर क्वेश्चन के अकॉर्डिंग 35 मिनट ले सकते हैं। उसके बाद जो जीके है ये हमें 15 मिनट के अंदर कवर करनी पड़ेगी। उसके बाद हमारा मैथ रह गया, ये टोटल मिला के हमारे यहाँ पे 50 हो गए थे। अब कितने बची यहाँ पे, प्लस 40 मिनट और बचेगी, ये आप यहाँ पे इन 15 क्वेश्चन के लिए दे सकते हो। तो टोटल हमारी यहाँ पे होगी 90 मिनट। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से आपको इनका यूटिलाइज करना है और आपको अपने ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स यहाँ पे गेन करने हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और हमें कमेंट करके भी ज़रूर बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लग रही है। ठीक है दोस्तों, और देखिए अभी तक इनका कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है, जैसे ही इनका कोई नोटिफिकेशन आता है तो सबसे पहले हमारी वीडियो आपको मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, उसके बाद बात रही कि आप हमें फेसबुक के ऊपर भी फॉलो कर सकते हो, ये हमारा फेसबुक का पेज है, आप इसको भी लाइक कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही। Thank you, thanks a lot, जय हिंद।